सेकेंड दिया है देखो क्वेश्चन में देखो सेम प्रोफॉर्मा बना के मैं प्रोफॉर्मा के स्टार्ट के साथ स्टार्ट कर रही हूँ, आप लोग ऐसे ही बनाओ जल्दी से साथ साथ। एक हो गया अमाउंट है ना? नेक्स्ट देखो, जैसे फ़र्स्ट दिया है मशीन का मूल्य तो लिखना वैल्यू ऑफ़ मशीन कितना आ रहा है वैल्यू ऑफ़ मशीन देखो twelve lakh fifty thousand. Next देखो, बीजक मूल्य में निम्नलिखित शामिल है। The invoice value includes the following अगर इंक्लूड है तो क्या करेंगे बताओ?
Ma'am
minus.
Minus करेंगे। और और कोई अपना ज्ञान दे क्लास में जल्दी से।
मैम इंक्लूड नहीं करेंगे।
कौन बोला इंक्लूड नहीं करेंगे?
ma'am price into rate of GST upon hundred plus GST rate.
पहले मेरे को ये बताओ, उसको इंक्लूड करेंगे कि नहीं करेंगे? अभी किसी ने बोला नहीं करेंगे। किसने बोला वो? सही था आंसर उसका।
मैम मैं श्वेता।
श्वेता, सही बोल रही हो। अभी बताया ना मैंने, जो चीज़ इंक्लूडेड है बीजक मूल्य में तो उसको फिर से क्यों ऐड करेंगे? तो बीजक मूल्य में निम्नलिखित शामिल है। जब ऑलरेडी इसमें ये सब इंक्लूडेड है तो इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है, याद रखना। थर्ड देखो, ये सेकंड में ये सब इंक्लूडेड है, कोई ज़रूरत नहीं है फिर से। नेक्स्ट देखो मशीन के मूल्य पर दिया गया बट्टा जो कि बीजक में अलग से दर्शाया गया है। देखो बोल रहे हैं अलग से मेंशन कर रहा है। Trade discount actually allowed shown separately in invoice, मतलब डिस्काउंट को अलग से शो कर रहा है। तो डिस्काउंट क्या होता है हमेशा? माइनस, तो लेस करना वैल्यू ऑफ़ मशीन से डिस्काउंट, कितना आएगा डिस्काउंट देखो सेवेंटी थाउज़ेंड। तो बारह लाख पचास हज़ार में से सत्तर हज़ार माइनस करोगे तो कितना आएगा?
ग्यारह लाख अस्सी हजार।
अठारह लाख अस्सी हजार।
हाँ ग्यारह लाख अस्सी हज़ार आएगा। अब नेक्स्ट देखो इसमें, ये यहाँ क्यों नहीं ले रहा? ग्यारह लाख अस्सी हज़ार माइनस करने के बाद नेक्स्ट देखो अब फिर क्या दिया है क्वेश्चन में? बस क्वेश्चन देखो यहीं पे खत्म किया है। जीएसटी का रेट यहाँ पे इनडायरेक्टली दिया है 18 परसेंट। अब देखो इसमें क्या लिखा है, जीएसटी सम्मिलित है। किस पे? इस बारह लाख पचास हज़ार पे। तो याद रखना, अगर क्वेश्चन में देता है कि जीएसटी इंक्लूड है तो सबसे पहले हमको जीएसटी करना पड़ता है माइनस। अगर किसी को नहीं पता है तो उसको लिख लो। अगर क्वेश्चन में आपको देता है कि जीएसटी इंक्लूड है तो जीएसटी को पहले क्या करेंगे आप लोग? माइनस करेंगे। जीएसटी इंक्लूडेड। और उसका फॉर्मूला लिखवाई थी मैं, किस पे लिखा है देखो, 18 परसेंट दिया है, तो ग्यारह लाख अस्सी हजार लेना, जो भी अमाउंट करोगे माइनस करके इंटू एटीन, इसका जो भी अमाउंट आएगा इसको आप लोग डिवाइड करेंगे। <clears throat> इसका hundred plus GST से इसको डिवाइड करना, नीचे लिखेंगे आप लोग
Hundred plus GST one hundred eighteen
hundred <clears throat> plus eighteen, अगर जीएसटी इंक्लूडेड है तो ये फॉर्मूला लगेगा, याद रखना जीएसटी इंक्लूडेड है तो तो अमाउंट कैलकुलेट करो कितना आया।
Ma'am eighteen hundred.
नहीं बेटा, अच्छे से कैलकुलेट करो।
Twenty one forty two.
नहीं,
दस लाख।
one lakh eighty thousand.
One lakh eighty thousand. Calculator चलाना भूल गए हो तुम लोग सब। देखो ये हंड्रेड प्लस एटीन है, यानी ये वन वन एट हो जाएगा। ग्यारह लाख अस्सी हजार, सॉरी, अच्छा ये ना अमाउंट ये गलत है, सॉरी, नहीं सही तो लिखा है यार, ग्यारह लाख अस्सी हजार सही लिखा है। आप लोग कैलकुलेट अच्छे से करो अमाउंट को, कितना आएगा अमाउंट माइनस करने के बाद देखो दस लाख आएगा। ये देखो माइनस किया है इसके में
यस मैम आ गया।
आया।
Yes ma'am.
अब लगाओ जीएसटी फिर से, अगर बोलता है इंक्लूडेड है तो पहले माइनस करोगे, फिर जैसे लास्ट क्वेश्चन में किया था अलग से ऐड किया था, इसको लिखना टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई या value of taxable supply, taxable,
Ma'am और जो ग्यारह लाख अस्सी हजार आया था वो क्या है?
हाँ, जो ग्यारह लाख अस्सी हजार आया था वो कुछ भी नहीं है, ये अपन सॉल्व कर रहे थे इसमें, ये वैल्यू ऑफ मशीन में जो माइनस करना था माइनस किया, बस उसमें कुछ भी नहीं लिखना है उसको।
Yes.
ये हो गया टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई। फिर लास्ट क्वेश्चन में देखो कैसे किया था, ऐड किया था जीएसटी। कैसे करेंगे, एक करेंगे अपन सीजीएसटी एट द रेट क्या लगाएँगे बताओ, नाइन परसेंट। फिर एसजीएसटी एट द रेट क्या लगाएँगे, नाइन परसेंट। एटीन परसेंट है उसको नाइन नाइन परसेंट में डिवाइड करेंगे तो देखो दस लाख का नौ परसेंट कितना आएगा, नब्बे हजार, और यहाँ पे भी आएगा नब्बे हजार। तो देखो अठारह हजार आ रहा है जीएसटी और यहाँ सॉरी कितना एक लाख अस्सी हजार आ रहा है जीएसटी यहाँ पे भी और वहां पे भी एक लाख अस्सी हजार ही आया था। बट फॉर्मेट में जीएसटी को हमेशा लास्ट में ऐड करना है अपने को, और वो भी सीजीएसटी और एसजीएसटी करके। तो यहाँ लिखना लास्ट में टोटल अमाउंट ऑफ इनवॉइस। तो ये हो गया अपना ग्यारह लाख अस्सी हजार। देखो ये इसलिए माइनस किया क्योंकि यहाँ ब्रैकेट में लिखा था अठारह परसेंट जीएसटी सम्मिलित है। अगर ऐसा नहीं देता तो ये माइनस नहीं करते, याद रखना। अगर बोलता है कि जीएसटी इंक्लूडेड तो पहले जीएसटी आप माइनस करेंगे, उसके बाद अलग से ऐड करेंगे सीजीएसटी और एसजीएसटी करके अलग अलग। किसी को डाउट है इसमें?
No ma'am.
कहीं पे भी डाउट है किसी को पूछो पहले। देखो फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन है, ऐसे ही आएगा एग्जाम में जीएसटी का प्रैक्टिकल। बस ये है कि अगर आप लोग यहाँ पे थोड़ी भी मिस्टेक करते हैं, ये जैसे सपोज ये सेकंड वाले पॉइंट में लिखा है कि बीजक मूल्य में निम्नलिखित शामिल है, और अगर आप लोग इसको फिर से ऐड कर देंगे तो आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा गलत हो जाएगा। और इसके बाद अब देखो आपको नोटिंग देनी है, नोटिंग भी बोल सकते हो या फिर वर्किंग नोट। अगर आप लोग सिर्फ सिंगल क्वेश्चन बना के आएँगे इनडायरेक्ट टैक्स में, देखो इतना सा क्वेश्चन है फिफ्टीन मार्क्स का अगर पूछता है तो क्या फिफ्टीन मार्क्स नहीं मिलेंगे, आठ या नौ ही मार्क्स मिलेंगे। अब क्या करना होगा आपको, आपको हर एक पॉइंट की वर्किंग नोट देनी पड़ेगी एग्जाम में, स्टार्टिंग से लेकर के जो भी क्वेश्चन में पॉइंट्स जितने दिए हैं सबको आपको थ्योरी में एक्सप्लेन करना है एक एक लाइन में। सपोज जैसे फर्स्ट लाइन दिया है मशीन का मूल्य और उसमें क्या लिखा है जीएसटी दिया है, तो आप लोग लिखना कि जैसे वैल्यू ऑफ़ मशीन में क्या है, जीएसटी इंक्लूडेड है, तो आप क्या लिखेंगे कि आ, आ, क्या टैक्सेबल वैल्यू ऑफ़ सप्लाई, देखो ये जो लिखा है टैक्सेबल वैल्यू ऑफ़ सप्लाई निकालने के लिए जो जीएसटी इंक्लूड है उसको हमको पहले क्या करना पड़ेगा, माइनस। देखो हमने माइनस किया ना टैक्सेबल वैल्यू ऑफ़ सप्लाई के पहले जो जीएसटी इंक्लूड था, तो आपको ये लिखना पड़ेगा। फिर सेकंड पॉइंट आप क्या देंगे, जैसे कि बीजक मूल्य में शामिल है तो आप लोग लिखेंगे कि ट्रांजैक्शन और इनवॉइस वैल्यू या बीजक मूल्य में ये सारी मदें या ये सारे एक्सपेंसेस इंक्लूड थे, इसलिए हमने इसको इंक्लूड नहीं किया। एज अ थ्योरी वाइज सारे पॉइंट्स लिखेंगे आप। फिर थर्ड पॉइंट कैसे देंगे, अब इसमें क्या लिखा है, ट्रेड डिस्काउंट, इसमें लिखोगे सेपरेटली, फिर लिखोगे ट्रेड डिस्काउंट जो सेपरेटली दिया गया था, इसका मतलब वो क्या था, इनवॉइस में इंक्लूड नहीं था, इसलिए इसको अलग से माइनस किया। हर एक पॉइंट का आप एक पेज का वर्किंग नोट बनाएँगे इनडायरेक्ट टैक्स में, याद रखना, चाहे जो भी यूनिट हो, यूनिट वन से लेकर यूनिट फाइव तक आपका प्रैक्टिकल बहुत छोटा सा बनेगा सिंगल पेज में, इसलिए आपको बनाना पड़ेगा वर्किंग नोट। फोर्थ पॉइंट क्या देंगे आप अब, अब क्वेश्चन में तो तीन पॉइंट है, फिर आप लोग यहाँ पे आना, ये आपने क्या किया, टैक्सेबल वैल्यू ऑफ़ सप्लाई के बाद सीजीएसटी और एसजीएसटी किया नाइन नाइन परसेंट, तो आप ये भी यहाँ पे लिखेंगे और फिर लास्ट में लिखेंगे at the end fifth point बना के कि हमारा आंसर आया टोटल इनवॉइस अमाउंट जो भी कितना आया ग्यारह लाख अस्सी हजार। आ रहा है समझ में? किसी को डाउट कहीं पे?